Hello everyone, my name is Gaurav. जैसा कि आप सभी को पता है, हम यहाँ पर चैप्टर नंबर जो आपके पास 4 है वो स्टार्ट कर चुके हैं। चैप्टर नंबर 4 का जो नाम है वो बेसिकली बात करें तो यहाँ पर हम टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन के बारे में डिस्कस करें कि टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशंस क्या होती है। और हमने देखिए इसके प्रीवियस वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर बेसिकली हमने टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन के बारे में समझा कि टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशंस होती क्या है, उसके सभी पार्ट्स को हमने डिस्कस किया वन बाय वन तरीके से, और प्लस उसके साथ साथ उसका जनरल फॉर्मेट क्या है। यस, जनरल जो फॉर्म है, यस, किसी पॉइंट यहाँ पर लीनियर इक्वेशंस बनानी है हमें टू वेरिएबल्स, तो हम उसको कैसे बना सकते हैं, वो सारी चीजें हमने बहुत अच्छे ढंग से एनालिसिस की। I think clear हो चुका होगा यहाँ पर कि हमने किस तरीके से डिस्कस किया कि हमने यहाँ पर टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन को किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर। आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर बेसिकली बात करें तो हम यहाँ पर Exercise 4.1 करने वाले हैं और 4.1 से रिलेटेड जो भी बात है, मतलब आपके पास इससे प्रीवियस वाले वीडियो लेक्चर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है 4.1 से, यस, वो सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर। तो क्वेश्चन को स्टार्ट करें यहाँ पर बेसिकली। तो देखिए क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है वो हमसे यहाँ पे क्या करा है जरा डिस्कस करें। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके पास लैंग्वेज टाइप क्वेश्चन है और वो हमसे यहाँ पे क्या करा है, the cost of the notebook. Yes, क्या लिखा है, the cost of the notebook is the twice the cost of the pen. Yes, notebook की जो आपके पास कॉस्ट है वो आपके पास बेसिकली बात करें तो पेन की कॉस्ट आपके पास क्या है, ट्वाइस है। तो write the linear equation in two variables to represent this statement. तो हमें यहाँ पर रिप्रेजेंट करके बताना है कि आपके पास ये टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन से कैसे होने वाला है। क्लियर। तो देखिए बेसिकली बात करें आपके पास तो यहाँ पर मैं अज्यूम करूंगा, कुछ अज्यूम करना पड़ेगा मुझे यहाँ पर, क्योंकि मुझे किसी की भी वैल्यू हमें दे नहीं रखी है, बस ऐसे बताया है, तो हम यहाँ पर अज्यूम करेंगे। तो मैं बेसिकली बात करूंगा यहाँ पर, यस, मैं बात करूँ यहाँ पर तो लेट अज्यूम करूंगा यहाँ पर, यस, लेट अज्यूम कर लेता हूँ। क्या अज्यूम कर रहा हूँ जरा यहाँ पर बात करें तो लेट अज्यूम कर लेता हूँ कि आपका जो पेन की कॉस्ट है, यस, पेन की कॉस्ट है वो मैं मानता हूँ एक्स रुपीज है। यस, पेन की कॉस्ट क्या है आपके पास, एक्स रुपीज है। नेक्स्ट बात करें आपके पास जो नोटबुक है, यस, मैं बात करूँ आपके पास किसकी बात कर रहा हूँ यहाँ पर, नोटबुक की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, यस, नोटबुक की बात करूँ यहाँ पर तो नोटबुक की जो कॉस्ट है वो मैंने मान ली है वाई रुपीज है। क्या है यहाँ पर, वाई रुपीज है। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस की बात करूँ यहाँ पर, यस, यहाँ पर बात करें अकॉर्डिंग टू यहाँ पर, यस, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन की बात करूँ, यस, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपके पास क्या रिजल्ट निकल रहा है जरा देखिए। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन की बात करें the cost of the notebook, the cost of the notebook twice is the twice cost of the pen. मतलब आपके पेन की कॉस्ट है आपके पास दुगनी कॉस्ट है। यस, पेन की जो दुगनी कॉस्ट है आपके पास क्या है, नोटबुक है। यस, अकॉर्डिंग टू मैं बात करूं यहाँ पर क्वेश्चन के लिए, यस, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन की बात करें तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस में अंदर क्या बताया गया है कि आपका जो y है वो आपके पास इक्वल है 2 इंटू एक्स के। यस, जो y है वो आपके पास क्या है, 2 इंटू एक्स के इक्वल है। मतलब आपके पास जो पेन की कॉस्ट है उसका ट्वाइस करना है और वो आपके पास किसके इक्वल आएगा, बेसिकली बात करें नोटबुक के इक्वल आने वाला है। तो कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्लियर। लेकिन ये हमारे पास तरीका नहीं होता है लीनियर इक्वेशन को रिप्रेजेंट करने का। जो लीनियर इक्वेशन को रिप्रेजेंट करने का तरीका है वो हमारे पास बेसिकली क्या होता है, यहाँ पर ax plus by plus c is equal to क्या होता है, 0 होता है, जहां पर a does not equal to 0 होना चाहिए और b does not equal to क्या होना चाहिए, 0 होना चाहिए। c 0 हो कोई फर्क नहीं पड़ता हमें यहाँ पर।
a और b हमारे पास 0 नहीं होना चाहिए। तो देखिए जरा इसको यहाँ पर सही फॉर्मेट में लिखूं तो देखिए सही फॉर्मेट में बेसिकली क्या लिख सकता हूँ, 2x minus y is equal to आप क्या करेंगे, 0 करेंगे। 2x minus y is equal to क्या करेंगे, 0 करेंगे। कैसे किया यहाँ पर, तो देखिए ये प्लस का y है, उस तरफ जाएगा तो किस में बन जाएगा, माइनस के y में बन जाएगा। तो मैंने वही किया है यहाँ पर, इक्वल टू 0 बना दिया है। तो हमने क्या किया, इसको लीनियर इक्वेशन के रिप्रेजेंट फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया। क्लियर समझ में आ चुका है यहाँ पर। तो कुछ इस तरह से आप अपने रिजल्ट को निकाल सकते हैं। क्लियर। चलिए हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। देखिए हमारा जो अगला क्वेश्चन क्या है, कह रहा है यहाँ पर देखिए, तो इसके अंदर केवल रिप्रेजेंट करना था तो रिप्रेजेंट कर दिया। क्लियर। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या करा है, express the following linear equation in the form of ax plus by plus c is equal to 0। तो हमें क्या करना है, इस वाले के अंदर क्या करना है, रिप्रेजेंट करना है and indicate the value of the a, b and c in each case. मतलब सभी केसेस के अंदर ax plus by के अंदर पहले फॉर्मेट के अंदर लाओ, फिर उसके बाद a b c की वैल्यू बताइए। तो देखिए यहाँ बात करूँ तो सबसे पहले जो इक्वेशंस हमें दे रखी है, यस, इसको पहले सही फॉर्मेट में बनाते हैं। और किस फॉर्मेट में बनानी है जरा यहाँ पर देखें, ax plus by plus c is equal to 0। तो ax दिख रहा है, bx भी दिख रहा है, प्लस c यहाँ नहीं दिख रहा, इस तरफ लेके आते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है जरा यहाँ पर देखिए, 2x plus, yes, 2x plus 3y minus 9.35 के ऊपर लगा है बार is equal to 0। तो ये मैंने इसको सही फॉर्मेट में बना दिया। क्लियर। अब देखिए जरा इससे कंपैरिजन करते हैं, क्या करना है, सिंपल सिंपल कंपैरिजन करना है। तो देखिए x की जगह x है, a की जगह आपके पास क्या है, 2 है। तो यहां से a is equal to आपके पास क्या आ गया, 2 आ गया। A is equal to क्या आ गया, 2 आ गया। यहां से कंपैरिजन करें तो लिखा है 3y, यहां लिखा है by। Comparison करें तो y से y हो गया, b से क्या हो गया आपके पास 3 हो गया। तो b की जगह क्या लिखा हुआ है, बेसिकली बात करें 3 लिखा हुआ है। b की जगह क्या लिखा हुआ है, 3 लिखा हुआ है। अच्छा देखिए यहाँ पर बात करें प्लस का c है, यहाँ पे प्रॉपर वैल्यू किसकी है, माइनस के साथ है। तो यहाँ से c की वैल्यू क्या लिखेंगे, माइनस साइन के साथ 9.35 के ऊपर क्या लगाएंगे, बार लगाएंगे। क्लियर समझ में आ चुका है। चले हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। तो अगला क्वेश्चन ये रहा आपके पास, इसको जरा देखें यहाँ पर, तो इसको सही फॉर्मेट में लिखें तो ऑलरेडी ये सही फॉर्मेट में ही है क्योंकि ax plus by plus c is equal to 0 के फॉर्मेट में। क्लियर। अच्छा देखिए कंपैरिजन करें, कंपैरिजन करें तो यहाँ पर देखिए a की वैल्यू को देखें तो x की जगह क्या लिखा है, x लिखा है, a की जगह क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, 1 लिखा है। इस चीज को हमने बहुत अच्छे ढंग से देखा है कहाँ पर, पॉलिनोमियल चैप्टर्स के अंदर। पॉलिनोमियल चैप्टर्स के अंदर देखा कि जब कभी भी हमारे पास केवल एक सिंपल x हो तो वो x नहीं होता है, वो 1 इंटू क्या होता है, x होता है। तो इस केसेस के अंदर बात करूं a की वैल्यू आपके पास कितनी है, बेसिकली बात करें 1 है। a की वैल्यू कितनी है आपके पास, 1 है। क्लियर। अच्छा देखिए नेक्स्ट केस के अंदर बात करें तो यहाँ y है, यहाँ पे भी y है, लेकिन ये y upon 5 है, ये y upon 5 नहीं है। बेसिकली बात करें तो इस y को क्या किया है, मल्टीप्लाई 1 से किया है, मल्टीप्लाई क्या किया है, 1 किया है। तो बेसिकली ये है क्या, तो ये है आपके पास b is equal to minus के 1 upon 5। B is equal to क्या है, माइनस के 1 अपॉन 5। अब इससे y से मल्टीप्लाई करवा के देख लीजिए, माइनस की जगह तो माइनस आ गया, 1 into y is equal to क्या हो गया, y हो गया, और 0.5 है ये। यस, क्लियर समझ में आ गया यहाँ से। अब कंपैरिजन करते हैं इसके साथ, तो आपके पास c की वैल्यू यहाँ पर क्या हो रही है, माइनस का 10 हो रही है। c की वैल्यू क्या हो रही है बेसिकली बात करें माइनस का 10 हो रही है। क्लियर समझ आ चुका है। अब चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। तो अगला क्वेश्चन हमारे पास सही फॉर्मेट में नहीं है, पहले सही फॉर्मेट में लिखते हैं। तो ये है, लिखते हैं माइनस का 2x plus का 3y, yes, minus का 6 is equal to हो गया 0। ये हो गया हमारे पास सही फॉर्मेट। यस, ये हमारे पास क्या हो गया, सही फॉर्मेट हो गया। अब कंपैरिजन करते हैं। कंपैरिजन करने से क्या मिला, देखिए x की जगह x है, a की जगह क्या है, माइनस का 2, तो a की जगह आपके पास क्या हो गया, बेसिकली बात करें माइनस का 2 हो गया। यस, अब देखिए यहाँ पर बात करें y की जगह क्या है, y है, b की जगह बात करें तो आपके पास क्या है, 3 है, तो यहाँ पर b की जगह क्या हो गया, बेसिकली बात करें 3 हो चुका है। यस, आपके पास बात करें c की जगह क्या है, आपके पास माइनस का 6 है, c की जगह क्या आपके पास क्या है यहाँ पर माइनस का 6 है। क्लियर, तो इस तरह से आपके पास तीनों क्वेश्चन हो गए। अब इसके जो आगे बचे वाले जो क्वेश्चन है वो आपके लिए छोटे से होमवर्क है, वहां से आप मुझे पता करके बताइए कि उनका रिजल्ट क्या आ रहा है। यदि आपका रिजल्ट सेम मैच नहीं कर रहा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ताकि हम उसका रिजल्ट आपके सामने बता सकें। क्लियर समझ आ चुका है। तो इस तरह से आपके पास ये दोनों क्वेश्चन है वो फिनिश हो चुके हैं। अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर, जहां पर हम बेसिकली क्या करेंगे, इसके SOLUTION के बारे में डिस्कस करेंगे कि आपके पास लीनियर इक्वेशन के SOLUTION क्या होता है, किस तरह से देखे जा सकते हैं, वो सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.